संभल में रविवार को हुई हिंसा पर बड़ा अपडेट इस वक्त पत्थरबाजी की घटना में शामिल 100 लोगों की पहचान पुलिस ने की है। आरोपियों की पहचान सीसीटीवी और लोकल सर्विलांस के आधार पर किया गया है। इस मामले में 27 आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया। इनमें से 21 आरोपियों की तस्वीर पुलिस ने जारी भी कर दी है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों में तीन नाबालिग और दो महिलाएँ हैं। संभल पुलिस और जिला प्रशासन ने पूरे मामले पर उत्तर प्रदेश सरकार को अपनी एक रिपोर्ट भेजी। रिपोर्ट में संभल पुलिस और जिला प्रशासन ने सरकार को यह बताया कि सर्वे की टीम कब आई, उसके बाद हिंसा कहां से और किस समय शुरू हुई, यानी पूरे घटनाक्रम की टाइमलाइन दी गई है। संभल पुलिस और जिला प्रशासन की रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया गया कि हिंसा के समय कितने लोगों की भीड़ मौके पर थी और पत्थरबाजी के साथ हिंसा कब और कैसे शुरू हुई।
ये जिन लोगों की पहचान करनी है उनके कैमरे से फोटोग्राफ्स निकाल के उनको हम पब्लिक के बीच भी ले जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं और सहयोग भी मिल रहा है पब्लिक का। धीरे धीरे जो भी बवाली हैं, ख़ास तौर से कल एक जो फोटो आया था जो कैमरे से, जिसमें एक व्यक्ति बंदूक चलाता जैसा दिख रहा है, और एक दो और भी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे जैसे बंदूक चलाने का इशारा सा हो रहा हो कि इधर चलाओ, तो उन सारी चीज़ों का की पड़ताल करने चेहरे क्लियर नहीं आए हैं, इसलिए हम लोग पब्लिक से के बीच में वो फोटोग्राफ्स लेके जाएंगे और लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि इनकी पहचान करके हमें बताएं ताकि हम उनको कानून की गिरफ्त में ले सकें।
कुछ महिलाएं गिरफ्तार की गई हैं अब तक इस मामले में और कुछ नाबालिग बच्चों तक भी पुलिस पहुंची है।
जी हाँ, वो इसलिए कि पथराव जब हो रहा था, छतों से पथराव किए जा रहे थे। मैंने पहले भी बताया कि बच्चों को आगे किया गया, जो नाबालिग बच्चे थे उनको डिटेन करना, उनको प्रक्रिया के अनुरूप ही उन, उनसे निपटा जाएगा, कानून की प्रक्रिया के अनुरूप ही। महिलाएं भी उसमें शामिल थीं, इसलिए उनको भी डिटेन किया गया है। और जैसा जैसा
नाबालिग कितने बच्चे हैं अब तक जिनके जिनको हिरासत में लिया गया है? जाहिर है उन्हें बाल सुधार गृह भेजा जाएगा, तो इन बच्चों की संख्या अब तक कितनी है?
एग्जैक्ट नंबर तो अभी मुझे नहीं पता है, लेकिन पाँच छः बच्चे उस दिन जिस कल तक मेरे सामने ही डिटेन किए गए थे, तो पाँच छः बच्चे हैं उसमें, महिलाएं करीब तीन के करीब थी महिलाएं कल तक, और बाकी जैसे जैसे पहचान हो रही है उनको हम गिरफ्त में ले रहे हैं।
यूपी का कानून है कि इस तरह के फसाद में संपत्ति नुकसान होती है तो रिकवरी होती है। प्रशासन क्या इस दिशा में भी आगे बढ़ रहा है? रिकवरी को लेकर के भी प्रक्रिया चल रही है?
बिल्कुल, प्रक्रिया हमारी जारी है। जैसा जैसा जो मैंने कहा, जो भी विधि सम्मत होगा वो सारा हम करेंगे। पहले हम असेस कर रहे हैं, पहले पूरी जो डैमेज हुआ है उन सब का असेसमेंट होगा, सारे लोगों की पहचान होगी और उसके अनुरूप जैसा कि प्राविधान है, प्राविधान के अनुरूप हम कार्रवाई करेंगे।
कल हमने जो आपके प्राइम अभियुक्त हैं इस मामले में, उसमें दूसरे नंबर के अभियुक्त हैं विधायक के बेटे सोहेब इकबाल, उनसे बात की। उन्होंने आज तक कोई सफाई देते हुए कहा कि यही एसपी, यही डीएम तो एक दिन पहले हमारी तारीफ कर रहे थे जब 19 तारीख को सर्वे हुआ। उस दिन के सर्वे फुटेज में मैं मैदान में कहीं नहीं था, सारे ड्रोन फुटेज देख लें, न जाने मेरा नाम क्यों एफआईआर में डाला गया है।
उस दिन का सर्वे फुटेज है हमारे पास, क्योंकि उस दिन कोर्ट कमिश्नर के जो कोर्ट कमिश्नर के नेतृत्व में वो सारा सर्वे हो रहा था और वीडियोग्राफी की टीम उनकी थी। तो उस समय फुटेज हमारे पास नहीं आए थे, हमारे पास अब फुटेज आ गए हैं। उस फुटेज में बहुत क्लियर है कि बार बार सर्वे टीम को डिस्टर्ब किया जा रहा है इन दोनों लोगों के द्वारा, दोनों लोगों के समर्थकों के द्वारा, और टोका टाकी की जा रही है, सर्वे को बाधित किया गया। दूसरी बात यह है कि उनका जो सुहेल इकबाल है, जिस दिन ये बवाल हुआ उस दिन सुबह सुबह पहुँचे थे, वो उसका हिस्सा बनने की कोशिश कर रहे थे और उसके बाद वो वहाँ से नाराज होके गए और उसके थोड़ी देर बाद भीड़ आई। सिर्फ इतना ही नहीं है, लोगों से पूछताछ में भी बहुत सारी चीजें कंफर्म हुई हैं, अभी एविडेंसेस और कलेक्ट किए जा रहे हैं।
सांसद की भूमिका को लेकर के आपके पास सबूत हैं? क्योंकि आरोप यह लग रहा है कि दरअसल इसमें राजनीति बहुत ज्यादा शामिल है, जाँच राजनीतिक रूप से प्रभावित है।
आ, मैंने जैसा आपसे कहा कि 19 तारीख की जो 19 तारीख को आ, कोर्ट कमिश्नर को जाना था, दो पक्षों को जाना था। वहाँ न तो माननीय सांसद का काम था, न सुहेल इकबाल का काम था, आ, और उनके समर्थकों का तो बिल्कुल नहीं। बीच सर्वे में, में सांसद घुसे, अपनी गाड़ी से घुसे, आ, जो कि उनको उन, उनकी कतई भी जरूरत नहीं थी। फिर उसके बाद उन्होंने जुमे की नमाज के दौरान भड़क, जुमे की नमाज के दिन भड़काऊ भाषण दिया। उन्होंने ज़बरदस्ती एक तरीके से लोगों को वहाँ पे इकट्ठा, जो सामान्य तौर पर जो नमाज होती है उससे ज़्यादा लोगों को इकट्ठा करने,
इन आरोपों के सबूत हैं आपके पास, सांसद और विधायक के जो पुत्र हैं?
बिना साक्ष्य के कोई भी हम कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। लोगों से पूछताछ भी, पूछताछ में भी बहुत सारी चीज़ें आई हैं और अभी और भी एविडेंस सेलेक्ट कलेक्ट हो रहा है। तो जो हमने एफआईआर की है वो साक्ष्यों के आधार पर ही की है।
मेरा आखिरी सवाल सर, उत्तर प्रदेश में बुलडोजर एक पहचान बनी हुई थी, अब उस कार्रवाई में सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश है, तो जो प्रक्रिया होती थी मार्क करना, अवैध घरों को गिराए जाना, क्या वो प्रक्रिया बुलडोजर की अभी भी होगी?
देखिए, जो भी मान्य सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उसके अनुरूप जाएँगे। हम प्राविधानों के तर कुछ भी नहीं करेंगे। मैंने पहले भी कहा कि साक्ष्यों के आधार पर प्राविधानों के अनुरूप ही कार्रवाई होगी, कोई भी चीज उससे बाहर नहीं होगी। और <clears throat> लोगों से भी मैं इस बात की अपील कर रहा हूं कि किसी भी तरीके की ऐसी सूचना मिलती है कि नहीं प्रशासन ऐसा करेगा वैसा करेगा, उसमें नाम है। हम बिना प्राविधान के और बिना साक्ष्य के कोई भी कार्रवाई नहीं करने जा रहे हैं।
बुलडोजर की कार्रवाई होगी?
अगर प्राविधान होगा तो बिल्कुल होगी और अगर ऐसा वायलेशन होगा तो बिल्कुल होगी, लेकिन हम जो भी करेंगे विधि सम्मत तरीके से और प्राविधानों के अनुरूप करेंगे।
बहुत शुक्रिया अंजनी सिंह जी हमसे बात करने के लिए। आ, कानून अपना काम कर रहा है, जाँच में सहयोग मांगा जा रहा है, खासकर उन लोगों की पहचान करने के लिए जो हिंसा में शामिल थे। फिलहाल मुरादाबाद से जगन्नाथ।